क्रिकेट प्रेमियों के लिए एक बड़ी खबर है। एशियन क्रिकेट काउंसिल ने भारत और पाकिस्तान के बीच 10 सितंबर को होने वाले एशिया कप के सुपर फोर मुकाबले के लिए नियमों में कुछ बदलाव किए हैं। इसके अनुसार अगर रविवार को होने वाले मैच में बारिश ने खलल डाली तो रिजर्व डे पर मुकाबला पूरा होगा। एशिया कप में पहले सारे नियमों में एक भी रिजर्व डे नहीं था। दोनों टीमों के बीच होने वाले मैच के लिए इस नियम को शुक्रवार 8 सितंबर को एसीसी ने जोड़ा है। एशिया कप के मौजूदा संस्करण में भारत और पाकिस्तान के बीच दूसरा मुकाबला रविवार को खेला जाएगा। दोनों टीमों के बीच 2 सितंबर को ग्रुप राउंड में मैच खेला गया था, लेकिन वहां पर बारिश के कारण ये मैच रद्द हो गया था। मजेदार बात यह है कि भारत-पाकिस्तान मैच सुपर फोर में एकमात्र ऐसा मुकाबला है जिसके लिए रिजर्व डे रखा गया है। सुपर फोर के किसी अन्य मैच के लिए ये सुविधा नहीं होगी। इसके अलावा 17 सितंबर को होने वाले फाइनल के लिए एक रिजर्व डे है। भारत और पाकिस्तान के बीच ये मुकाबला श्रीलंका की राजधानी कोलंबो स्थित आर प्रेमदासा स्टेडियम में खेला जाना है। कोलंबो में पिछले कुछ दिनों से लगातार बारिश हो रही है, यहां तक कि उससे मैचों की मेजबानी वापस लेने की भी बात हो रही थी। माना जा रहा था कि मैचों को हम्बनटोटा या दाम्बुला में शिफ्ट कर दिया जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। अब एशिया कप के बचे सारे मुकाबले यहीं खेले जाएंगे। भारत और पाकिस्तान के बीच कोलंबो में मुकाबला रद्द होता है तो रिजर्व डे पर मुकाबला होगा। अगर रिजर्व डे के दिन भी नतीजा सामने नहीं आता है तो दोनों टीमों को एक-एक अंक से संतोष करना होगा।